सब्सक्राइब माई चैनल रवी कुमार चंद्रयान टू को लेकर एक बहुत बड़ी खुसकपरी निकल करा दिये जी यहां पर मैं आप लोगों को बता दू इस तरों के अनुसार लैंडर विक्रम बिल्कुल सुरचीत है जी आज तो विक्रम सॉफ्ट लैंडिंग ना होने के हार्ड लैंडिंग होई फिर भी बिल्कुल सही सलामत है उसके बिल्कुल तुकड़े ने यहां पर मैं आप लोगों को बता दू चंद्रयान टू को लेकर बुद्ध्वार को एक और राहत भरी ख़बर सामने आई है मिसन से जुड़े एक अधिकारी ने कहा कि आर्बीटर बिक्रम जो चांद की सथाय पर लैंड हुआ था वह सौप्ट नहीं हार्ड लैंडिंग हुआ दूस्तों अधिकारियों को कहना कि अगर यह सौप्ट लैंडिंग होती तो बिल्कुल सही सलामत रहती दूस्तों जो पलट गया मतलब जो उल्टा हो गया वह ऐसा बिल्कुल न है कि बिक्रम लैंडर का सनीवार तरके सौप्ट लैंडिंगे प्रयास के अंतिम छोड़ों में उस समय इसरों के कंट्रोल रूम से संपर्ग टूड गया था जब यह चांद की सतर से मातर 2.1 किलोमेटर की उचाई पड़ था लैंडर के बीतर प्रग्यान नाम का रोवर भी मिसन अवधी एक चंद्र दीवस जानी की धर्ति के 14 दिन के बरावर है इस लिहाज से अभी भी करीब 12 दिन का वक्त है विक्रम से संपर्ग अस्थापित करने के लिए इसलिए इसलिए इस तो ने अभी तक उम्मीद नहीं छोड़ी है इससे पहले इस रोचीप के सवाने कह सब्सक्राइब करने के लिए कोश्य की जा रही है इसके लिए तमाम वज्यानिक जुटे हुए है लेकिन अब तक किसी तरह का संपर्ग नहीं हो पाया है बताते कि चंद्रयान 2 का ओर्बिटर अपने स्थान पर पहुँच कर बहतर काम कर रहा है और ओर्बिटर की जरिये ही विक्रम लेंडर को लोकेट किया गया फिलहाल ओर्बिटर चान की कक्षा में 100 किलोमीटर की दूर साथ सालों तक अपना काम जारी रखे आईए अब बताते हैं कि आखिर ओर्बिटर किस तरह से खास है चंद्रयान 2 ओर्बिटर में हाई रिजूलूशन कैमरा समेथ 8 इंस्ट्रुमेंट है इसी कैमरे ने चंद्रमा की सतह पर पड़े विक्रम की तस्वीर भेजी है तस्वी है कि उसके उपकरंट शतिग्रस्त हो गए हो इसरो वज्यानिकों ने बताया कि विक्रम से संपर्क स्थापित करने के हमारे प्रयास अभी नहीं रुके हैं इसरो के अनुसार चंद्रयान दो काफी जटल मिशन था इसमें और्बिटर, लेंडर और रोवर्थ चंद्रमा के दक्षनी ध्रूप पर पहुँच नई जानकारिया देने वाले थे लेकिन कुछ कार्णों से चंद्रमा की सतह से कुछ दूर पहले ही पृत्वी का संपर्क लेंडर से तूट गया जो अब तक स्थापित नहीं हो पाया है 22 जुलाई को चंद्रयान 2 के लॉंज के बाद से ही न केवल भारत बलकि पूरी दुनिया की उम्मीदे इस पर टिकी हुई थी और अब भी बरकरार है